तो दोस्तों आज है थर्टी फर्स्ट मार्च 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चले के करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पावर सेक्टर का दिग्गज company Tata power company limited के शेयर के बारे में। तो आज शेयर मैक्सिमम टाइम पॉजिटिव में था, तो कभी हमने देखा दो सौ उनचास रुपये पे, तो कभी हमने देखा ढाई सौ रुपये पे हिट किया, रेजिस्टेंस मिला और शेयर एंड के समय थोड़ा सा नीचे की क्लोजिंग दिया, बिकॉज मार्केट में भी थोड़ा बहुत बेरिश मोमेंटम देखने को मिला था और शेयर क्लोजिंग दिया दो सौ छियालीस रुपये बीस पैसे पे, करीब zero point four six percent गिरावट के साथ। तो देखिए एट द सेम टाइम आज की डेट पे एक अच्छा अपडेट भी आया। तो देखिए न्यूज़ का अपडेट आपके सामने, टाटा पावर रिन्यूएबल जो कि टाटा पावर का एक सब्सिडरी कंपनी है, in deal with steel maker Sanyou. तो यहाँ पे दोनों कंपनी के बीच एक डील साइन हुआ है to set up captive solar plant. अब चलिए नीचे देख लेते हैं कि किस टॉपिक पे ये बेसिकली एग्रीमेंट या डील हुआ है। तो देखिए आर्टिकल हम शॉर्ट में पढ़ेंगे। Tata Power Renewable Energy Limited on Thursday said that it has signed a power delivery agreement. तो बेसिकली पावर डिलीवरी एग्रीमेंट के ऊपर बेस करके ये डील हुआ with Sanyou Special Steel Manufacturing India Private Limited, short form S S M I, to set captive solar plant in Maharashtra. तो महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से दोस्तों यहाँ पे एक बहुत शानदार डील मिला और ये प्रोजेक्ट का जो टाइमलाइन, अ, यहाँ पे डिक्लेयर किया मार्च 2024 तक। तो देखिए लगातार आपने देखा टाटा पावर को डील मिल रहा है, बट हाँ ढाई सौ का जो इंपॉर्टेंट लेवल्स है यहाँ पे लगभग डेढ़ से दो साल तक काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस फेस किया। कल भी इसके ऊपर मैं एक इंडिविजुअल वीडियो पोस्ट करके आपको मैं दिखाया था कि क्यों ढाई सौ रुपये का लेवल ब्रेक करने में शेयर को थोड़ा टाइम लग सकता है। अगर एक बार ब्रेक कर लिया और ऊपर जाके स्टेबल हो गया तो दोस्तों इसको आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि बीच में कोई बहुत बड़ा रेजिस्टेंस नहीं है। क्योंकि लास्ट अगर आप देखोगे शेयर जब हमने देखा ढाई सौ का लेवल टच किया था पहली बार, वो था 2021 नवंबर के महीने पे, यानी ऑलमोस्ट देखा जाए दो महीने के आसपास शेयर कहीं ना कहीं ढाई सौ के लेवल पे आया, रेजिस्टेंस मिला, बीच में एक बार क्रॉस करके ऊपर भी पहुंच गया था। लास्ट ईयर अप्रैल के महीने पे शेयर अपना हाई टच किया था टू नाइन्टी एट रुपीज़ पे। उसके बाद गिरावट के समय हमने देखा शेयर 200 का लेवल भी इवन ब्रेक कर लिया था। तो जिस वजह से ढाई सौ का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। शेयर अगर निकल गए ऊपर तो डेफिनेटली जा सकते हो। अगर आप थोड़ा एग्रेसिव इन्वेस्टर्स हो तो उसके में आपको बोलूँगा दो सौ पैंतालीस चौवालीस भी बहुत अच्छा लेवल है शेयर में एंट्री लेने के लिए। अच्छा नेक्स्ट हम बात करेंगे एक और शानदार कंपनी जिसका नाम है रेमेडियम लाइफ केयर लिमिटेड। आज की डेट पे जो शेयर आपको सोलह सौ तैंतीस रुपये में दिख रहा है ना, ये कल आपको आठ सौ रुपये में दिख जाएगा। क्यों? और खास करके मैं शेयर होल्डर के लिए मैं बोलूँगा, आपके पोर्टफोलियो का अगर ये कंपनी का शेयर है और कल इसका प्राइस में अगर फिफ्टी परसेंट की ड्रॉप देखने को मिलता है तो आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी कुछ टाइम पहले स्प्लिट डिक्लेयर किया था one is to two ratio में, जिसका एक्स डेट है कल, ठीक है, मतलब कल ये स्प्लिट मार्केट में एग्जीक्यूट होगा फर्स्ट सितंबर के दिन। तो जिस वजह से इसका प्राइस जो है एडजस्टमेंट होगा। बाकी बात करें तो इमीडिएटली इन्वेस्ट करने की मैं बोलूँगा जरूरत नहीं है। कंपनी लास्ट क्वार्टर में भी थोड़ा बहुत लॉस बुक किया था। बाकी देखिए रिटर्न्स के प्रोफाइल में आपको थोड़ा दिखा के रखना चाहता हूँ, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आप बोल सकते हो इसको रिटर्न। एक साल पे तीन हज़ार एक सौ नब्बे परसेंट का रिटर्न दिया, मतलब एक साल पहले ये शेयर था सिर्फ पचास रुपये में, आज की डेट पे ऑलमोस्ट सोलह सौ रुपये में पहुंच चुका है। तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की शेयर है, तो सोच समझ के यहाँ पे इन्वेस्ट करना ना करना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अच्छा, नेक्स्ट हम बात करेंगे IRFC की शेयर के बारे में। तो IRFC की शेयर हमने देखा आज से लगभग कुछ टाइम पहले ही शेयर अपना हाई हिट किया था ऑलमोस्ट पचास बावन रुपये के ऊपर जाके। उसके बाद हमने देखा बीच में एक न्यूज़ आया था कि कभी भी OFS लॉन्च कर सकता है कंपनी की प्रमोटर यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, जिस वजह से शेयर में गिरावट हुआ था छियालीस रुपये सैंतालीस रुपये पे काफ़ी समय से हमने देखा शेयर ट्रेड किया। बट आज की डेट पे और कल की डेट पे हमने देखा शेयर में थोड़ा सा थोड़ा करके अभी रिकवरी होना शुरू हो चुका है। जैसे कि कल भी हमने देखा था 50 का लेवल ब्रेक कर लिया था, क्योंकि मार्केट में थोड़ा बहुत हमें ऊपर नीचे ऊपर नीचे था, जिस वजह से शेयर कल येस्टरडे 50 से थोड़ा नीचे क्लोजिंग दिया। बट आज की डेट पे दोस्तों ऐसा नहीं हुआ, शेयर पचास रुपये के ऊपर फुल स्टेबिलिटी के साथ क्लोजिंग दिया। उसके साथ साथ कल अगर मार्केट में सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो मार्केट में एक मतलब शेयर में एक अच्छा बाउंस भी आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी बाजार क्लोज हो जाने के बाद कितना एक लाख उनतालीस हज़ार आठ सौ पैंतालीस यूनिट शेयर दोस्तों लग चुका है एम ऑर्डर, वो भी बाइंग साइड में। साथ ही साथ डेली बेसिस पे डिलीवरी भी काफ़ी अच्छा देखने को मिला, साथ साथ वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा रहा। तीन करोड़ के ऊपर शेयर ट्रेड हुआ, तीन करोड़ तिहत्तर लाख, जिसके अंदर डिलीवरी देखने को मिला एक करोड़ चौंतीस लाख। साथ ही साथ डिलीवरेबल परसेंटेज भी काफ़ी बढ़िया है, छत्तीस परसेंट के आसपास। तो आई थिंक शेयर आगे आने वाले टाइम पे एक अच्छा जंप दिखा सकता है। बट बाकी बात यह है कि क्या इन्वेस्ट करना चाहिए, तो देखिए बहुत ही ग्रोइंग सेक्टर है रेलवे सेक्टर, जिस वजह से हमने देखा IRFC को भी अगर आप साइड में रखोगे, RVNL की बात करें, इरकॉन की बात करें या हम राइट्स की बात करें, ठीक है, ये सारे शेयर में काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिला। हाल ही में IRCTC के अंदर भी धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ मूवमेंट देखने को मिला। देखिए एक ही कंपनी है फाइनेंस सेक्टर का रेलवेज़ के अंदर, जो कि ये टोटल जो रेलवेज़ की जो फाइनेंस डिपार्टमेंट को मैनेज करता है वह IRFC। तो जिस वजह से फ़ायदा तो मिलेगा ही ऑब्वियसली लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को। बट हाँ, शॉर्ट टर्म में मैं आपको बोलूँगा मत जाना, क्योंकि कंपनी बड़े कंपनी तो लॉन्ग टर्म में आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा दे सकता है, ठीक है। बाकी प्रॉपर स्टडी करने के बाद इन्वेस्ट करना। अच्छा, नेक्स्ट हम बात करेंगे एक और शानदार कंपनी जो कि लास्ट कुछ टाइम से मैं इस कंपनी की शेयर को बहुत बार कवर किया था। मुझे अच्छे से याद है काफ़ी महीने पहले इसको रिकमेंड भी किया था जब शेयर हज़ार के आसपास पहुंच गया था। ज़्यादा पुराने बात नहीं है, देखते ही देखते शेयर चौबीस सौ ढाई हज़ार के आसपास पहुंच चुका है। शेयर हर दूसरे दिन अपना ऑल टाइम हाई भी टच करा है। तो आज की डेट पे जो शेयर में तेज़ी देखने को मिला उसको ऊपर बेस करके यहाँ पे एनालिस्ट की तरफ से भी बहुत सारा रिकमेंडेशन आया, क्या इसमें आपको बाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो देखिए एक एंजल वन नाम तो आपने सुना होगा ऑलरेडी, एक लिस्टेड कंपनी, उसका ही एक एनालिस्ट ने ये मेंशन किया कि देखिए MTAR टेक्नोलॉजी का जो ग्रोथ स्टोरी है बहुत ज़बरदस्त आपको देखने को मिला, strong up trend possible chance है। हर एक माइनर डिप में, माइनर डिप मतलब अगर छोटा मोटा डिप होता है, शेयर में करेक्शन होता है, तब भी आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, ये एनालिस्ट की तरफ से स्टेटमेंट दिया। और उसके साथ साथ आज जो बेसिकली तेज़ी देखने को मिला उस पीछे का रीज़न ये है, एक डोमेस्टिक बहुत बड़ा ब्रोकरेज कंपनी JM फाइनेंशियल ने इसके अंदर बाइंग का रेटिंग दिया with target price two thousand seven hundred seventy rupees. साथ में ये भी मेंशन किया पोटेंशियल है ये और 24% ऊपर जाने के लिए। तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी, साथ ही साथ कंपनी इंजीनियरिंग सेक्टर और खास करके ये जो तेज़ी हमें लास्ट छः महीने पे देखने को मिला ना शेयर के अंदर, ये जो तेज़ी देखे मार्च के लो टच किया था डेढ़ हज़ार पे, उसके बाद देखिए आज की रेट में ढाई हज़ार के आसपास शेयर ट्रेड करे। ये जो तेज़ी के पीछे रीज़न यह है कंपनी को आज की रेट पे डिफेंस सेक्टर से बड़े छोटे ऑर्डर मिल रहा है। ये है मेन रीज़न शेयर के अंदर इतना शानदार मूव करने के लिए। बाकी अच्छी कंपनी है, लास्ट एक महीने पे काफ़ी चल चुका है, तो आई थिंक शेयर जब कंसोलिडेट करेगा चाहे तो इसमें आप लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से पोजीशन बना सकते हैं, ठीक है। बाकी आपके पास अगर शेयर है मेरे तरह, मैं अभी इसके अंदर इन्वेस्ट किया था काफ़ी पहले, मैं तो आज की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इन्वेस्ट किया जब इसका IPO लिस्ट हुआ था शुरू शुरू में, तब हमने देखा शेयर ऊपर पहुंच गया था। उसके बाद जब गिरावट हुआ था इस लेवल पर, मेरे पास बारह सौ तेरह सौ समथिंग इस रेट में शेयर है, तब देखिए आज के डेट पे शेयर देखते देखते कहाँ से कहाँ पहुँच गया था। अच्छी कंपनी है। अब बात करेंगे दोस्तों IPO से रिलेटेड, तो एक के बाद एक गर्मा गर्म IPO बाजार में लॉन्च हो रहा है, लिस्ट हो रहा है। जैसे कि आज की डेट पे एक शानदार IPO था जिसका नाम था सन गर्मर, मतलब किसी ने सोचा भी नहीं था कि 200% प्रीमियम में भाई साहब लिस्ट होगा, 200% प्रीमियम। जी हाँ, इसका कल तक हमने देखा GMP था 54%, आज लिस्ट हुआ देखिए 200% और लिस्ट में रुका नहीं, शेयर और ऊपर जाके क्लोजिंग दिया, ठीक है, मतलब 200% में लिस्ट हुआ, उसके बाद और ऊपर जाके अपर सर्किट में क्लोजिंग दिया। साथ ही साथ एरोफ्लेक्स इंडस्ट्री का IPO भी आज 75% प्रीमियम के साथ लिस्ट हुआ। तो आगे देखिए एक और शानदार IPO बाजार में ओपन होगा, बेसिलिक फ्लाई स्टूडियो। तो इसके ऊपर मैं संडे के दिन पूरा वीडियो लॉन्च करूंगा और सबको मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अमेजिंग कंपनी है, किस तरह से आपको IPO में अप्लाई करने से अलॉटमेंट मिलने का चांस मैक्स टू मैक्स बन जाएगा, सारे डिटेल उस वीडियो में बोल दूंगा। तो रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना, संडे के दिन सुबह वीडियो आ जाएगा, ठीक है। एक सौ पचासी परसेंट प्रीमियम आप समझ सकते हो ये ऑलरेडी पहुंच चुका है, अभी तक शेयर मतलब IPO बाजार पे लॉन्च नहीं हुआ, कल से ये ओपन होगा, तो संडे के दिन वो वीडियो जरूर देखना। और दूसरा अगर हम बात करें रत्नावीर प्रिसीजन अड़तीस परसेंट बहुत शानदार प्रीमियम चल रहा है। सरोजा फार्मा की बात करें जीरो परसेंट प्रीमियम चल रहा है। ऋषभ इंस्ट्रूमेंट की बात करें दस परसेंट प्रीमियम चल रहा है, आज की डेट में क्लोजिंग हुआ। C P S N S C ये बेसिकली चौवन परसेंट प्रीमियम के साथ ट्रेड करा है। और उसके साथ साथ बात करें सहस पैसम जीरो चल रहा है। विष्णु प्रकाश इसका भी प्रीमियम काफ़ी अच्छा चल रहा है चौवन परसेंट के आसपास। अब बात करेंगे हमें लिस्ट में लास्ट एंड फाइनल अपडेट है दोस्तों IDFC First Bank. इसके पहले ये बोला था अमेजिंग बैंक है, अमेजिंग बैंक, और आज की डेट पे बैंक निफ्टी में इतना करेक्शन हुआ, IDFC First Bank देखिए कितना नीचे पहुंच गया अचानक से, ठीक आधे घंटे तीन बजे से इसमें रैली शुरू हुआ, नब्बे रुपये से नाइन्टी फाइव रुपये में पहुंच गया। तो इसके पीछे रीज़न यह है कि यहाँ पे IDFC bank, उसके साथ साथ और भी बहुत सारे company, H D F C M C हो गया, सुप्रीम इंडस्ट्री हो गया, ठीक है, पीवी सेक्टर की कंपनी है जो कि M S C I global index में अपना जगह बना लिया। बहुत जल्दी ये लिस्ट भी हो जाएगा। ये देखिए, ये देखिए मैं आपको थोड़ा आर्टिकल पढ़ के सुनाता हूँ कि IDFC First Bank, H D F C M C, Ashok Leyland, Supreme Industry are among eight stock that will see inflow up to 214 million, क्योंकि देखिए ये ग्लोबल इंडेक्स में आ जाएगा, पैसिव फंड, इनफ्लो मतलब पैसा आना, आउटफ्लो मतलब पैसा निकलना, जाना, ठीक है। They makes their way into MSCI global standard index on thirty first August. आज की डेट पे दोस्तों अपना जगह पक्का कर लिया, MSCI ग्लोबल स्टैंडर्ड इंडेक्स में ये लिस्ट हो जाएगा। और जिस बेसिस इसके अंदर जो इनफ्लो है पैसा का, पैसे का इनफ्लो ऑलमोस्ट 214 मिलियन डॉलर ईच, मतलब पर, पर शेयर, यहाँ पे ये टोटल नहीं, हर एक कंपनी के शेयर में 214 मिलियन डॉलर यहाँ पे ऐड हो जाएगा, मतलब इनफ्लो बढ़ जाएगा। तो जिस वजह से आज की डेट में शेयर में इतना तेज़ी देखने को मिला। और वैसे अगर देखा जाए, अगर हम एकदम टॉप जो टॉप बैंक्स है, बड़े बैंक्स, उसको अगर हम साइड में रखें, उसके बाद जो कैटेगरी की बैंक्स है तो उसमें बेस्ट मुझे लगता है IDFC First Bank, क्योंकि सबसे पहली बात बैंक्स के लिए देखो उसका कासा रेशियो, कासा परसेंटेज बहुत मैटर करता है। मतलब credit credit account saving account का जो परसेंटेज है वो ज़बरदस्त है। बड़े बैंक जैसा आपको देखने को मिलेगा IDFC First Bank में। नेट एनपीए की बात करें बहुत ही ज़्यादा मिनिमम है बड़े बैंक की तरह। साथ ही साथ कंपनी का जो ग्रोथ स्टोरी है लास्ट तीन से चार क्वार्टर में देखने को मिला वो आउटस्टैंडिंग, अनबिलीवेबल। आप देख सकते हो लास्ट क्वार्टर में भी कंपनी कितना शानदार परफॉर्म किया था। तो ये सारी चीज़ देख के I think bank अच्छी बैंक है, बट हाँ हाई में कभी भी बाई मत करना, जब जब शेयर में करेक्शन होगा I think best best मौका है उस समय शेयर में एंट्री लेने के लिए। बाकी दोस्तों कोई डाउट्स है आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।